Hi guys, welcome back to my channel Bareilly की ब्लॉगर सोनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ चिली पोटैटो के रेसिपी बहुत ही सरल और इजी तरीके से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ले लिए हैं आलू, उन्हें मैंने अच्छे से धो लिया है, फिर छील के पानी में डाल दिया और इस तरह से मैंने इसको टुकड़े कर लिए हैं। लंबे लंबे क्यूब्स कर लेने हैं आपको। उसके बाद में इसमें मैंने डाला है अरारोट और लाल मिर्च, काली मिर्च, नमक और इनको डाल के थोड़ी देर के लिए मैंने रख लिया था और फ्राई कर लिया। आलू को मैंने अच्छे से वॉश करा है, उसका सारा स्टार्च हमने निकाल देना है। मैंने उबाले वगैरह कुछ नहीं है, डायरेक्ट ही बना रही हूँ। बहुत ही इजी तरीका है, आप भी बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और अरारोट भी हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, थोड़ा सा ही अरारोट इसमें डालकर अच्छे से हमें इस पर इसे क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगता है इसके साथ में। तो ये हमें अच्छे से फ्राई कर लेने हैं। मैं एक ही बार में फ्राई करूँगी, डबल डबल नहीं करूँगी। तो आप देखिए ये हो चुके हैं फ्राई, यहाँ पे इतने सारे कर लिए हैं मैंने और जो थोड़े बचे हैं वो भी अभी मैं फ्राई करती हूँ। और इसके लिए मैंने काट लिया है थोड़ा सा अदरक, हरी प्याज, हरी मिर्च। प्याज मैंने इस क्यूब में काटी है, शिमला मिर्च भी इस क्यूब में काटी है मैंने। यहाँ पे हरी मिर्ची और थोड़ा सा धनिया पीस के रख लिया था। ये सोया सॉस है, सफ़ेद सिरका है, टमाटो केचप है, अरारोट को पानी में घोल लिया है, वेज मेयोनी है ये, और थोड़ा सा हरा धनिया है। तो इन सबको काट पीट के तैयारी करके रख ली है। और यहाँ पर हमारे पोटैटो भी फ्राई हो चुके हैं अच्छे से। ये देखिए आप कितना अच्छा कलर आया है, जबकि मैंने इसमें कोई फूड कलर का यूज़ नहीं करा है, कोई भी कुछ नहीं डाला है, सिर्फ ज़रा सी मिर्च डाली है लाल और काली मिर्ची डाली है, नमक डाला है, बस इतना सा चीज़ें डाली हैं इसमें। और घर के बेसिक सी आइटम है और देखिएगा आप कितना टेस्टी बनेगा ये। जितने से बचे हैं ये भी मैंने फ्राई कर लेती हूँ। अब सब मेरे फ्राई हो चुके हैं। उसके बाद मैंने ले ली है एक कढ़ाई। कढ़ाई में थोड़ा सा मैंने रिफाइंड सॉरी सरसों का तेल डाला था। जब वो अच्छे से गर्म हो गया है तब मैंने उसमें हरी मिर्ची और हरा प्याज, क्योंकि हरा प्याज बहुत थोड़ा सा था तो वही ऐड कर दिया है। अब इसके बाद में जो इस क्यूब में मैंने प्याज काट के रख रखे थे वो भी डाल दिए हैं। अब प्याज को थोड़ा सा हो जाने पर मैं इसमें शिमला मिर्च भी ऐड कर दूँगी और इन्हें अच्छे से तेज़ आंच पे हमें थोड़े से फ्राई कर लेने हैं। जब ये अच्छे से फ्राई हो गए तो मैंने इसमें करीब दो चम्मच के लगभग टमाटो केचप ऐड किया है और इसके साथ में थोड़ा सा पानी डाल दूँगी। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी सोया सॉस, लगभग दो चम्मच के करीब ही डाल रहे हैं। चम्मच देख लीजिएगा आप, छोटा वाला ही हो, मैं तो अंदाज से डाल रही हूँ। लगभग दो चम्मच के करीब हमने यहाँ सोया सॉस डाली है और थोड़ा सा मैं इसमें वाइट विनेगर डाल दूँगी और इसे लगभग कंटिन्यू चलाते रहना है, नहीं तो ये जल जाएगा सारा। और यहाँ पे थोड़ा सा सफ़ेद सिरका भी हमने ऐड कर दिया है। और हमने अरारोट को पानी में घोल के पहले से तैयार रख लिया है। ये मैंने हरी मिर्ची, थोड़ा सा अदरक और हरा धनिया ज़रा सा पीस लिया था, वो भी मैंने इसमें मिला दिया है। और अरारोट जो हमने पानी में घोल के रखा था, वो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आप लोग मुझे बताइएगा किसे किसे चिली पोटैटो अच्छे लगते हैं। यहाँ पे धनिया भी चॉप कर लिया है मैंने। और अपना प्लीज़ सपोर्ट बनाइए, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। आप लोग लाइक शेयर करना भूल जाते हैं, सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हैं। प्लीज़ एक बार वीडियो पे विज़िट ज़रूर करिएगा। और अरारोट मिलाने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल के अच्छी सी ग्रेवी, थोड़ी सी थिक ग्रेवी हमें तैयार करनी है इसकी, क्योंकि हमें इसमें पोटैटो डालने हैं वो। ये देखिए, ये ग्रेवी हमारी तैयार हो गई है, अच्छे से खौल गई थी। अब मैंने जो ये बना रखे हैं, ये इसमें मैं ऐड कर दूँगी। ये देखो अच्छा सा खौल आ रहा है, ये आप देख सकते हो कितना अच्छा सा। तो अब हम ये इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से चला लूँगी कि ये ग्रेवी में मिक्स हो जाए। इसके बाद हमें इसमें हरा धनिया डाल देना है और खाने के लिए सर्व कर देना है। तो आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी चिली पोटैटो की रेसिपी। यदि अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और अपना सपोर्ट ज़रूर बनाइएगा। तो मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे। एंजॉय करिए चिली पोटैटो को।